ओम शान्ती, 31.3.203 की मुल्ली है, मुख्य रूप से बाबा ने कहा, मुख्य परिक्षा आती ही है दो, यह दोनु मुश्किल ही, पीछा छोड़ती नहीं, एक है काम, दूसरा है क्रोध, क्रोध का भूत घरी घरी दर्वाजा खरकडाता है, बाबा ने कहा, अपना मिजाज बहुत मिठा बनाओ, भूले चुके भी, किसी को दुख मत दो, आगे कहा, ऐसा कोई भी कर्म नहीं करना है, जो अपने उपर, क्रिपा के बजाए, श्राप आजाए, कोई भी भूत के वशो, ट्रेटर कभी नहीं बनना है, श्रिमत पर, बहुत बहुत मीठा बनना है, चुप रहना है, बहुत मीठे मिजाज से बात करनी है, कभी काम या क्रोध के वश नहीं होना है, अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अपना मिजाज बहुत मीठा बनाओ, भूले चुके भी, किसी को दुख म बुरे बचन कहना, क्रोध करना, डांटना ये सब दुख देना है, प्रशन है, माया बच्चों की परिक्षा किस रूप में लेती है, उस परिक्षा में अडोल रहने की विधी क्या है? उत्तर मुख्य परिक्षा आती है काम और क्रोध के रूप में यह दोनु मुश्किल ही पीछा करती है क्रोध का भूत घड़ी घड़ी दर्वाजा खड़कडाता है देखता है यह कहां भौब हो तु नहीं करते अनेक प्रकार के तूफान दीपक को हिलाने की कोशिश करते है इन परिक्षाओं में अडोल रहने के लिए एक सर्व शक्तिवान बाब से योग रखना है अंदर खुशी के नगारे बज़ते रहे ग्यान और योगबल ही इन परिक्षाओं से पास करा सकता है गीत है नेरबल की लड़ाई बलवान से उम्श्यान्ति बच्चे समझते हैं और बाब भी समझाते हैं के तुम फिर से आए हो पारलोकिक बाब के पास और सब है लोकिक बाब यहाँ है सब आसुरी बुध्धी सत्यूग में है दैवी बुध्धी आसुरी के बाद फिर दैवी जरूर बनना है आसुरी और दैवी पतित और पावन में फर्क बहुत है तुम जानते हो हम पावन थे फिर रावन ने पतित बनाया है अभी फिर बाब द्वारा हम फिर से पावन दुनिया का वर्सा ले रहे हैं सत्यूगी राज्य भाग्य का वो भी 21 जन्मों के लिए जब बाबा बच्चों को कहते हैं तब याद करते हैं फिर भूल जाते हैं जो बात याद रहती है वो फिर औरों को समझाने के लिए दिल तपकती है याद नहीं होगी तो दिल तपकेगी नहीं फिर वो खुशी के उच नहीं आएगी, मौर्जाई हुई शकल दिखाई देगी, अभी तुम जानते हो, हम फिर से गवाया हुआ सत्यू का राज्य भागी ले रहे हैं, वो जो क्रिश्चियन से राज्य गवाया था, वो तो ले लिया, परन्तु माया ने हमारा राज्य छी ना है, यह कोई को पता नह हैं, क्रिश्चियन से तो राज्य ले लिया, हट से, भूखर ताल आदी करके, यहां तो वो कोई बात नहीं, तुम्हारी दिल में है, हम पांच हजार वर्ष पहले मुआफिक, फिर से राज्य भागी प्राप्त करते हैं, बाप की श्रिमत पर चलने से, इसमें तलवार आद कुछ भी चलाने की मत नहीं देते, कहते हैं बचे, सुईट टेमपर बनो, बहुत मीठे बनो, सत्युग में शेर भकरी भी इकठे जल पीते थे, एक दो के प्यार में रहते थे, दुख का वार नहीं होता, यहां दुख का वार बहुत होता है, काम कटारी चलाना, यहां भी दुख का वार है, किसको बुरे वचन बोलना, वाक रोध करना, डांटना, यह भी दुख देना है, बाब कहते हैं, किसको भी यह दुख नहीं देना है, अपना मेजाज बहुत मिठा बनाओ, भूले चुके भी दुख देने का काम नहीं करो, स्री क्रिश्न के लिए कहते हैं इतनी रानियों को भगाया तो भी कहते हैं भगाया सुख देने के लिए अभी तुम समझ गए हो श्री कृष्ण की बात नहीं है भगवान के साथ गीता के साथ फिर महभारत लड़ाई का connection है अभी वही संगम यूग है श्री कृष्ण का तो नाम ही नहीं श्री कृष्ण की राजधानी है सत्यूग में श्री कृष्ण ने कोई पतित को पावन बनाने के लिए कभी राखी नहीं बांधी यहां है पतित को पावन बनाने का उत्सव सो तो पतित पावन परमात्मा ही है न कि श्री कृष्ण श्रे क्रेश्न का जनम तो सत्योग में हुआ वहां तो कंसरावन सोर्पनखा आदी हो न सके यह इस समय है आसुरी संप्रदाए इन सब बातों को तुम अभी समझते हो तुम्हारी बुध्धी में है हमने बेहत के बाप से अनिक बार राज योग सीखा और 21 जनम राज पद पाया है फिर माया से राज भागे गवाया है जो माबाप दादे के दिल पर चड़े हुए बच्चे हैं वही तक्त नशीन बनेंगे जो फर्मान बरदार नहीं वो क्या पद पाएंगे पद पाना चाहिए सूरिवनशी नहीं तो पाई पैसे के दास दासी जाकर बनेंगे बाप दादा की आग्या पर नहीं चलते हैं ब्रम्हा की मत भी मशूर है शिबाबा की श्रिमत भी मशूर है तो ब्रम्हा और शिबाबा के साथ उन्हों के उलाद की भी मत मशूर होनी चाहिए तुमको शिब बाबा और ब्रम्हा दोनों कीमत पर चलना चाहिए तब तो श्रेष्ट बनेंगे मात पिता भी श्रेष्ट बनने के लिए कितनी अच्छी धारना करते हैं सब बच्चों को पढ़ाते हैं मुरली सब बच्चों के पास जाती है इनका पाठ ही है पढ़ाने का कई बच्चे ऐसे भी है जो माबाब से भी अच्छा पढ़ाते हैं शिब बाबा की तो बात ही उंच ठहरी परन्तु मम्मा बाबा से भी इसमें होशियार बच्चे है भल समपून तो कोई बना नहीं है कुछ न कुछ कांटे भी लगते हैं माया का वार होता है दिवे को तुफान लगते हैं जितना ज्यान और योग में रहेंगे तो इस घृत से तुम्हारी जोती जगी रहेगी कोई दीपक में घृत थोड़ा कम हो जाता है तो लाइट कम हो जाती है कोई का दिवा बहुत अच्छा जलता रहता है आत्मा रुपी दिवे को ही तुफान लगता है तुफान तो लगेंगे बाबा कहते हैं नंबर वन अनुभवि मैं हूँ रुस्तम से जरूर माया रुस्तम होकर लड़ेगी बाब समझाते हैं हे दिवे ऐसे ऐसे तुफान आएंगे परन्तु करमेंद्रियों से कोई पापकरम नहीं करना कोई ने कुछ कहा तो एक कान से सुन दूसरे से निकाल दिया ऐसा अभ्यास करना पड़े क्रोध भी मनुश्यों की पूरी ही सत्यानाश कर देता है यह भी बड़ी परिक्षा होती है क्रोध का भूत आकर दर्वाजा ठोकते हैं देखे भोभो करते हैं अगर कोई भोभो करने लग पड़ते हैं तो दिवा बुझ जाता है माया सबकी परिक्षा लेती रहती है समझा जाता है इनमें तो क्रोध था नहीं अब फिर इन में एक रोध आ गया है बाबा के पास बहुत अच्छे अच्छे बच्चे थे माया का तुफान सहन नहीं कर सके तो गिर पड़े फिर कहा जाता है किस्मत हम परिक्षा में ठहर नहीं सकते बच्चों को तो परिक्षा में बड़ा अडूल रहना है योग रखने से मदद आपे ही मिलती रहती है कोई हाथियार पवार नहीं लेते बाबा सब युक्ति सिखलाते हैं बाब को याद करो तो विकर्म विनाश होंगे क्रोध की भी स्टेजेज होती है काम का भूद तो बड़ा खराब है शल कोई में काम का भूद फिर से प्रवेश न करे उनको योग बल से निकाल देना है योग से ही क्रोध का भूद भी निकलता है घड़ी घड़ी दरवाजा खट-खटाते हैं कहां मरजिन देखी और घुस पड़ते यह पाच चोर अंदर बहुत घाटा डाल देते हैं हम कितने साहुकार थे पाच विकारों ने कितना कंगाल बना दिया है इनका बड़ा सरदार है काम सेकेंड नमबर है क्रोध काम बच्चू बादशाह है बड़ा मुश्किल से पिछा छोड़ते हैं बड़ा भारी दुश्मन है बहुत तंग करते हैं बेचारी अब लाएं कितनी मार खाती है उन्हों की फरियाद सुनी नहीं जाती यह फरियाद सिर्फ एक बाप ही सुनने वाला है परन्तु वो भी सच्चे जो होंगे उन्हों की सुनेंगे जूठो की नहीं तो यह विकार मनुश्यों को एकदम डर्टी बना देते हैं क्रोध की बिमारी उथल पड़ी तो क्रोध अपना भी सत्यानाश कराते हैं दूसरे की भी खुराक बंध हो जाती है हंगामा होता है तो बाप से जो खुराक लेने आते हैं उन्हों का वो बंध हो जाता है उन्हों पर बंधन आ जाता है फिर उनकी अविनाशी भविषय जनम जनमांतर की आजीवी का बंध हो जाती है ऐसे जो परमपिता पर मात्मा से वर्शा लेने में बिग्न डालते हैं उन पर कितना पाप पड़ेगा बात मत पूछो, वो जैसे कि अपने उपर कृपा के बदले श्राप डालते हैं, कोई ट्रेटर बन जाते हैं, तो कितने का नुकसान करते हैं, भविश्य हीरे जैसा जीवन बनाने में रुकावट पड़ती है, इसलिए बाप कहते हैं, महा पापी, महा बेसमज, महा कमबक्त द पूल्टा डाल देते हैं, तो बेचारी माताओं पर कितनी आपदाय आ जाती है, जानते हुए और फिर कुछ करते हैं, तो उन पर धर्मराज की कितनी मार पड़ेगी, बाप कहते हैं, ऐसा काम कोई नहीं करे, जो ट्रेटर बने, और अबलाओं पर अत्याचार हो, उनको गा आजी भी कहा जाता है, माथे में खून का टेंपरेचर चर जाता है, तो फिर तलवार उठा कर मारने लग पड़ते हैं, फिर उनको फासी पर चढ़ा देते हैं, यहां भी ऐसे बन पड़ते हैं, कोई में क्रोध का भूत आ जाता है, तो कितनों को आजी भी का बंद करा देत बाब कहते हैं ऐसे के लिए फिर बहुत कड़ी सजा है जो ट्रेटर बन बिगने डालते हैं उनके उपर बड़ा पाप चड़ता है चड़े तो चाखे वैकुंठ रस गिरे तो एक दम चखना चूर या तो वैकुंठ का मालिक या तो नोकर चाकर ऐसा काम जो करेगा तो इतना ह पाप आतमा भी बनेगा बहतों को दुख देने के निमित बन जाते हैं बाबा को तरस भड़ता है माताओं का तो रिगार्ड रखना है बंदे मातरम गाई जाती है बाप आकर कलश माताओं पर रखते हैं उन पर अत्याचार बहुत होते हैं तो उसी की लदे बच्चों को बहुत देनी चाहिए अगर कोई मदद के बदले और ही उल्टा काम करते हैं तो कितना नुकसान हो जाएगा बहुत सपूत बनना है असुर को देवता बनाना है बाबा तुम्हारा जीते जी नया चित्र बनाते हैं आर्टिस्ट लोग चित्र बनाते हैं फिर जो बहुत योग बल से तुम्हारे चित्र ऐसे बना रहा हूं जो तुमको यह शरीर छोड़ने के बाद एक दम फसकलास शरीर मिल जाएगा तो मनुष्य से देवता बन जाएंगे ग्यान योग बल से तुम कितने गोरे बन जाते हो बाबा जैसा फसकलास कारिगर कोई होता नहीं यह ब दुनिया पलड जाती है उस सुईट फादर को कोई जानते नहीं सर्वभ्यापी कह देते हैं मनुष्यों की बुध्धी में यह भी नहीं है कि यह नर्क पति दुनिया है यह सिर्फ तुम बच्चों की ही बुध्धी में है बड़े बड़े करोर पती सब का धन मिट्टी में मिल जाएगा बड़े दुखी हो मरेंगे आज कल तो बड़े बड़े आदमियों को भी मारते रहते हैं दुश्मनी कड़ी हो जाती है तो बात मत पूछो बड़ा खराब समयाना है अब तुम बच्चे पुर्शार्थ कर रहे हो भविश्य के लिए और कोई भी भविश्य के पुर्शार्थ में फिर माया भुला देती है फिर जैसे के वैसे बन जाते है माया एक दम मुफेर देती है इसलिए बहुत संभाल करनी है जितना हो सके खुशी से बाबा को याद करना है हम बाप से 21 जनम सुक का फिर से वर्सा ले रहे हैं बाप को याद करने से खुशी वो इन आखों से महल आदी देखते हैं तब खुशी होती है। तुम दिव्य द्रिष्टी से अथवा ज्यान के तीसरे नेत्र से जानते हो के हम बाप से सदा सुक कवर्सा लेते हैं। अगर बाप की मत पर चलेंगे तो सावधान तो करते रहते हैं। बच्चे श्रीमत पर बहुत मीठे बनो। चुप रहो और बाप को याद करो। तुम बच्चों जैसा सौभा गिशाली इस रिष्टी पर कोई नहीं है। तुम स्वर्ग का मालिक बनते हो। वहाँ बड़ा सुक है। यह भी जानते हैं राज योग वही सीखेंगे जो कल्प पहले सीखे होंगे। तुम देखते हो पंडे सर्वीश कर फूलों को वकलियों को बागवान के पास ले आते हैं। फिर उन्हों को सर्वीश की आफरीन भी मिलती है। ज्यान है बहुत सहज। इस जीवन को मोस्ट वैलूबल कहा जाता है। पत्थर से हीरे जैसा गरीब से स आहुकार बनते हैं। गाया हुआ भी है। अतिंद्रिय सुख मैं जीवन गोब गोपियों से पूछो। कौन से गोब गोपियां? जैसे बाबा ने सुनाया यह है बड़ी लोटरी। बाप स्वर्ग का रचैता है तो बाप और स्वर्ग को याद करना बहुत सहज है। बिश अनेक प्रकार के दुख देखे हैं। अब बहुत अच्छा पुर्शात करना चाहिए। इस दुनिया में कोई सुखी हो नहीं सकता। वहां तो सब सुखी होंगे। ऐसे सुख के राज्य में उंच पद पाने में मजा बहुत है। बॉक्सिंग में घड़ी घड़ी थपर ख खाते गिरते नहीं रहना है। विकार में गिरा तो एक दम जोर से चोट लग जाती है। क्रोध भी बहुत खराब है। घड़ी घड़ी चोट नहीं खानी चाहिए। नहीं तो गिर पड़ेंगे। अच्छा। मिठे मिठे से किलधे बच्चों प्रती मात पेता बाप दाद को याद प्यार गुड मॉनि और नमस्ते बाबा नमस्ते। धाना के लिए मुख्य सार पहला ऐसा कोई भी करम नहीं करना है जो अपने उपर कृपा के बजाए श्राप आ जाए। कोई भी भूत के वश हो ट्रेटर कभी नहीं बनना है। दूसरा श्रीमत पर बहुत बहुत मीठा बनना है। चुप रहना है। बहुत मीठे मिजाच से बात करनी है। कभी काम या क्रोध के वश नहीं होना है। वर्दान है सरल संसकारों द्वारा अच्छे बुरे की आकर्शन से परे रहने वाले सदा हर्शित मूर्त भव। विस्तार है। अपने संसकारों को ऐसा ऐजी अर्थात सरल बनाओ तो हर कारिय करते भी इजी रहेंगे। यदी संसकार टाइट हैं तो सरकमस्टेंसेज भी टाइट हो जाते हैं। संबन संपर्क वाले भी टाइट व्यवहार करते हैं। टाइट अर्थात खी चातान में रहने वाले इसलिए सरल संसकारो द्वारा ड्रामा के हर द्रिश को देखते हुए अच्छे और बुरे की आकर्शन से परे रहो ना अच्छाई आकर्शित करे और ना बुराई तब हर्शित रह सकेंगे स्लोगन है जो सर्व प्राप्तियों से संपन्न है वही इच्छा मात्रम अविद्या है अच्छा ओम श्यान्ति झाल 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 झाल